Hello viewers, Assalamualaikum, you are watching, I am Jadmeer and I will be Viewers, आज हम Theories of Punishment के बारे में डिसकस करेंगे ये Lawgate के लिए Topic expected है अगर आप किसी Judicial Exam में अपियर होने जा रहे हैं तो भी आपके लिए बहुत important है और ये Topic हम Jurisprudence में Study करते हैं Theories of Punishment आप स्क्रीन पे देख सकते हैं Retributive, Deterent, Preventive and Reformative तो ये सारी Theories of Punishment हैं और हम इनको Individually Discuss करेंगे So let's get started Before going to Topic, if you are new on our channel, please subscribe it और साथ में bell icon को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी हर नए आने वाली वीडियो एजी लिब सके तो सबसे पहले Theory जो है, वो है Deterent Theory What is Deterent Theory और इसका Purpose क्या है? To create fear among the people as they could not even think to commit crime Deterent Theory का Purpose ये है, ये पनिश्मेंट है और इसका Purpose ये है कि लोगों में खौफ पैदा करना Fear पैदा करना ताकि वो जो है Crime कमिट ना करें ये एक ऐसी पनिश्मेंट है जो कि किसी एक Offender को दी जाए तो वो सारी सुसाइटी के बंदों के लिए खौफ होता है, फियर होता है कि भाई अगर वो कमिट करेंगे तो उनको भी ऐसी ही पनिश्मेंट मिलेगी आइसी पनिश्मेंट को हम डिटरेंट थियोरी में स्टडी करते हैं याइन के जो लोगों के दिलों में खौफ पैदा करें आप एक जेम्पल में देख सकते हैं, एक बंदा है, इसको कोड़े लगेंगे या फिर और भी इसके बहुत सारे एक्जेम्पल्स हैं, जैसे के स्टोंड लगाते हैं किसी बयाबान जगा में लेके और लोग उसको स्टोंड लगाते हैं, या फिर पबलिक में हैंक कर देते हैं यानि के ऐसी पुणिश्मेंट जो के दूसरे लोगों के दिल में खौफ पेदा करें, फियर पेदा करें ताके वो क्राइम कमिट ना करें इसके बाद है प्रिवेंटिव थियोरी, प्रिवेंटिव थियोरी का पर्पस क्या है? to prevent an offender not to commit crime again इस थियोरी का पर्पज ये है कि offender को रोका जाता है कि भै वो again crime commit ना करे या फिर एक ऐसा बंदा है जिसने crime किया है तो उसको society से बाहर किया जाता है उसको custody में किया जाता है जेल में रखा जाता है ताकि वो दोबारा कोई offense कोई crime ना commit करें तो इस theory का purpose ये है कि to prevent crime crime को रोका जाए society को crime से बचाया जाए तो this is the theory of preventive ये preventive theory है और जो के बंदे जेल में जाते है imprisonment होती है life imprisonment होती है ये preventive theory है उसके बाद reformative theory है reformative theory का purpose ये है कि to advise, to motivate or to have counseling for offender as he, she could not commit crime इस theory का purpose ये है कि जो भी offender होता है उसकी counseling की जाती है उसको advise किया जाता है उसको समझाया जाता है कि भई ये offense ना करें कुछ ऐसे बंदे होते हैं जिनकी जो जहनी तवाजन ठीक नहीं होता या किसी भी disturbance की वज़े थे crime commit कर देते हैं तो उनको समझाया जाता है उनको advise किया जाता है उनकी counseling की जाती है example में आप देख सकते हैं ताकि वो again crime commit ना करें again कोई offense ना करें तो this is the purpose of reformative theory और last theory है वो है retributive theory इसका purpose ये है to take revenge from offender cause same hurt to offender as he cause to the victim retributive theory का purpose ये है कि जिस offender ने जिस criminal ने जो cause किया है जो offense किया है उसको वो ही offense वो ही hurt किया जाए जैसे किसास है किसास is same as retributive theory यानि कि बदला जिस बंदे ने जो offense किया है उसके साथ वो ही किया जाए किसी ने किसी की आंख निका लिये तो उसकी आंख निका लिये जाए eye for eye जैसे किते है जिसे किते है खोन के बदले खोन यानि किया किसास हो गया And if there is any kind of the question, you may ask. Inshallah, we'll be meeting again in next videos. Stay blessed. Allah आपेशा.